हे गाइस, स्वागत है आप लोगों का एक और नए वीडियो में। ये है slate pencil. बहुत सारी औरतें लड़कियां इसको खाती है और सबसे ज़्यादा ये tasty भी होती है। इसके टेस्ट के पीछे क्या रीज़न होता है, ये tasty क्यों लगती है, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और बहुत ही काम की वीडियो होने वाली है आप लोगों के लिए। छोटी सी वीडियो होगी लेकिन वीडियो आप लोग पूरी लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये जो slate pencil होती है ये एक खास तरह के पत्थर से बनाई जाती है जिसको स्लेट बोला जाता है। स्लेट मैं आप लोगों को बता दूँ कि एक White कलर का पत्थर होता है। चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ। इसके अंदर है स्लेट स्टोन जिससे slate pencil बनाई जाती है। ये देखिए, ये होता है इसको बनाने वाला पत्थर। ये देखिए, जिससे ये slate pencil बनती है। इतना बड़ा स्लेट पत्थर होता है ये। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह का होता है ये। वो तो इस तरह से इस पत्थर को पहले ज़मीन से निकाला जाता है। ऐसा नहीं होता है, ये बहुत बड़े बड़े पत्थर होते हैं ये, उनको काट कर इस तरह की शेप में दिया जाता है। एक्चुअली ये बेचने के लिए दिया गया है, सिर्फ खाने के लिए बेचा जा रहा है। ऐसा नहीं है कि कुछ और चीज़ों के लिए, सिर्फ खाने के लिए इसको दिया जा रहा है। इसके बाद बारी आती है, ये है slate pencil. तो ये slate pencil इस बड़े बड़े स्लेट पत्थर से बनाए जाते हैं और इसके बाद इसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बेचा जाता है या फिर ये बहुत ज़्यादा बिकती है। क्यों, मैं आप लोगों को बता दूं कि ये बहुत ज़्यादा tasty होती है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा खाई जाती है। टेस्ट के पीछे का रीज़न बहुत सारे होते हैं, लेकिन जो मेन रीज़न होता है वो रीज़न है ये कि जिस इंसान को या फिर जिस औरत या लड़की को आयरन की कमी या फिर कैल्शियम की कमी होगी उसको ये tasty लगेगी, जो इसको टेस्ट करेगा। हाँ, कुछ और रीज़न ये होते हैं कि किसी ने बचपन में खाई होती है और अचानक से उन्हें ये सारी वीडियोस देख दिख जाती है या फिर ये कहीं पर भी दिख जाती है तो उनका मन करने लग जाता है खाने का, क्योंकि ये अर्दी होती है जिससे ये tasty भी लगती है। ये बात आप लोग समझ चुके होंगे। और एक और रीज़न जो होता है, जो मेन रीज़न जिसको बताया जा बताया जाता है, वो रीज़न ये होता है कि जब ताज़ी बूंदें पड़ती है पानी की, आप लोगों को पता है कि बारिश की जब ताज़ी बूंदें पड़ती है तब एक अर्धी सी स्मेल आती है, वैसी ही स्मेल इससे भी आती है, जो कि मेन रीज़न होता है इसको खाने का। ये इसीलिए अच्छी लगती है और बहुत ज़्यादा इसके इसकी जो आदत है बहुत ज़्यादा लग जाती है। एक बार इसको खाने लग जाओ तो बार बार इसको खाने का मन करता है। तो बहुत सारी औरतें या फिर लड़कियां इसको खाती हैं और इसीलिए इसको खाती है। जब आप पहली बार खाओगे तब शायद आपको tasty ना लगे, लेकिन धीरे धीरे करके आपको ये tasty लगने लग जाएगी और एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको ये सबसे ज़्यादा tasty लगने लग जाएगी। इसके पीछे आप खाना भी छोड़ने को तैयार हो जाओगे, इतनी ज़्यादा ये tasty लगेगी। तो ये जो slate pencil है बहुत ज़्यादा tasty होती है। ये जितनी भी औरतें या लड़कियां खाती हैं उनको पता है कि ये कितनी ज़्यादा tasty होती है। इसकी आदत इतनी बुरी होती है कि आप लोग इसकी आदत ही नहीं छोड़ पाओगे। एक बार आपको इसको खाने की आदत लग गई, उसके बाद आप इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ पाओगे। तो अगर आपने अभी तक इसको टेस्ट नहीं किया है तो इसको टेस्ट मत करना, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये अगर आप एक बार टेस्ट कर लोगे तो इसके बाद इसको खाने की आपको आदत लग जाएगी। और जो लोग बोलते हैं कि ज़िंदगी में एक बार कुछ ना कुछ ट्राई करना चाहिए, तो ये सबसे बड़ी गलती है। अगर आप गलत चीज़ें ट्राई करोगे तो ऑब्वियस सी बात है आप गल, गलत चीज़ें ट्राई करके बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम में फंस जाओगे। जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं कि एक बार अगर मैं आप लोगों को बोलूँ कि एक बार कहीं से कूद कर दे, ट्राई कर देना, मतलब कहीं पर भी कूद देना, तो ऑब्वियस सी बात है अगर आप किसी ऊंचाई से कूदोगे तो वो आपको प्रॉब्लम होगी। प्रॉब्लम तो क्या, आपकी डायरेक्ट मौत हो जाएगी। वैसे ही कभी भी ये सारी चीज़ें तो ट्राई मत करना जिसको आपका पता है कि इससे प्रॉब्लम होती है, तो ये कभी भी ट्राई मत करना। और हाँ, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, मैं मान, मानता हूँ कि आजकल मैं ढंग से वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि आजकल थोड़ी तबीयत भी ख़राब है और, और थोड़ा टाइम भी नहीं है। आजकल मैं थोड़ा बिज़ी होता हूँ, थोड़ी अपने कॉलेज की पढ़ाई चली है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जितनी भी मुझसे हो पाती है मैं उतनी वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। हाँ, अच्छे से नहीं बन पाती वो अलग बात है, लेकिन जितनी भी होती है मैं कोशिश करता हूँ। आजकल थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, इस वजह से थोड़ा बोला भी नहीं जा रहा है, लेकिन वीडियो बनाना ज़रूरी है क्योंकि अगर मैं वीडियो बनाना छोड़ता हूँ तो इस चैनल पर बिल्कुल ही व्यूज़ डाउन हो जाएंगे, जिससे मेरा चैनल बहुत ज़्यादा इफेक्ट जिस इस पर पड़ेगा। हाँ, कुछ दिनों बाद मैं अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा, अच्छी अच्छी वीडियोस लाऊंगा। तो तब तक के लिए आप लोग हैंडल कर देना, मुझे पता है कि आप लोग हैंडल कर दोगे, तो तब तक के लिए हैंडल कर देना। और गलतियाँ माफ़ करना, जो भी मैं वीडियो देखता हूँ आप लोग कमेंट करके मुझे बताना कि इन वीडियोज़ में क्या क्या गलतियाँ होती है, तो ज़रूर से नीचे कमेंट करके बता देना। और नीचे चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रख दो। मैं आपके लिए आगे भी ऐसी और भी वीडियोज़ इस चैनल पर लाता रहूँगा, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रख दो। और नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि क्या आप लोग भी इसको खाते हो। अगर आप लोग खाते हो तो क्या आपको ये tasty लगती है, ज़रूर से नीचे कमेंट करके आप लोग बता सकते हो। और आपकी स्क्रीन पे आप दो वीडियोज़ आ रही होगी, आप किसी एक वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो।